हाई प्रेंड्स वेलकम टी इंडियन गर्ज चानल और मैं हूँ रूश्या मेनी आज की वीडियो एक यूनिक वीडियो है इसमें मैं बताने वाली हूँ आप एलोवे रखो कैसे आज़िस क्लीजर, टोनर, स्क्रवर और मॉश्राइजर के हिसाब से रूस्काशने है तो लेट सबसे पहले एलोवेरा लीफ लीजिए आप चाहे तो एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते है एलोवेरा लीफ को फोर पीसेस में काट लीजिए हर हिस्से को दोनों साइट से काट लीजिए, फिर उपर के हिस्से को निकाल लीजिए एलोवेरा के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, इसमें वाइटामिन C, वाइटामिन E, एंट बेटर के रूटिंग है जो स्कीन को नारिश करता है ये skin को moisturize करता है लेकिन greasy feel नहीं आती aloe vera में healing properties है जो sunburn को ठीक करता है ये skin के उपर एक protective layer की तरह काम करता है और ये moisture को lock करता है इसमें nutritional qualities और antioxidant तत्वा है जिससे skin जल्दी healed होती है aloe vera को मैंने four pieces में काट लिया है पहला है quinzing के लिए दूसरा है scrubbing के लिए तीसरा toner के लिए और fourth वाला है moisturizing के लिए aloe vera के उपर थोड़ा सा चावल का आठा या फिर चीनी लीजिए skin को scrub करने के लिए इससे आप पेस को scrub कर सकते हैं एक कंटेनर में aloe vera gel को aloe vera lip से extract कीजिए इस aloe vera gel से मैं toner बनाऊंगी अब इस gel में rose water मिलाना है मैं two teaspoon rose water मिला रही है अब इसमें two teaspoon mineral water मिलाईए mineral water ना हो तो आप normal water भी मिला सकते हैं सब चीजों को अच्छे से mix कर दीजिए फिर एक empty spray bottle दीजिए इसमें बनाया हुआ mixture को डाल लीजिए इस toner को हर बार use करने से पहले shake करना है इसे आप 7 से 10 दिन रेफ्रिजिटर में store कर सकते हैं अभी इनको मैं अपने face में apply करने वाले हूँ first cleansing, then scrubbing, then toning and moisturizing aloe vera से cleansing करने के time आप चाहे तो honey भी add कर सकते हैं apply करने से पहले अपने face को धो लीजिए फिर एक aloe vera के piece को लेके अपने पूरे face को massage कीजिए aloe vera में moisturizing तत्व है इसलिए ये skin के लिए बहुत beneficial है ये skin को hybrid रखता है और skin की elasticity को improve करता है इसलिए wrinkles remove होते है aloe vera skin के pH को restore करता है और skin को deeply moisturize करता है with the help of natural enzyme and essential vitamins ये skin में oxygen प्रवाइट करता है जिससे skin tissues strong और healthy होते है aloe vera को after shaving lotion के रूप में भी use कर सकते है फिर एक weight tissue लेके या फिर cotton के ball को पानी में भीगोके पूरे face को अच्छे से पोच लीजिए ये हो गया आपका easy and homemade cleanser अब दूसरा एक aloe vera का पीस लीजिए और उसमें चीनी या फिर चावल का आटा डालके अपनी स्कीन को scrub कीजिए अलो वेरा में antioxidant, beta-carotene, vitamin E, vitamin C है जो स्कीन को hydrate रखता है और acne और scars के लिए भी ये बहुत effective है aloe vera damaged skin को repair करता है और skin cells को rejuvenate करता है इसके natural cleansing तत्वा सिर्फ sports को ही light नहीं कर दी इसके साथ साथ skin tone को भी bright करता है पूरे face को एक से दो मिनित के लिए scrub कीजिए scrubbing weekly 2-3 days से जादा नहीं करनी चाहिए अभी face को normal पानी से धोके पोच कीजिए aloe vera toner को अपने पूरे face में apply करके ear dry कर लीजिए अब fourth piece of aloe vera को अपने face में apply कीजिए सुबह उठके आपका skin बहुत fresh और bright दिखे इस cleansing toning और moisturizing process को regular basis पे 15-20 days के लिए follow कीजिए और weekly 2-day scrubbing कीजिए ऐसा करने से आप visible difference पा सकते हैं अगर आपको मेरे इस वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे like ज़रूर कीजिए इस video related कोई भी सवाल हो तो आप उने में लिचे comment box कीजिए मेरे इस video को आप आपके friends के साथ share भी कर सकते हैं और मेरे चानल को subscribe करना बिल्कूल माद भूलना आगे से बहुत अच्छे वीडियो दें के लिए अभी के लिए बाबाई टेक क्यार